भाग नौ, पंचायतें, The Panchayats. अब हम भारतीय संविधान के भाग नौ का अध्ययन करें, जो पंचायतों के गठन से संबंधित हैं तथा जिसमें संबंधित प्रावधानों का उल्लेख अनुच्छेद 243 एवं अनुच्छेद 243 का से 243 णा तक में किया गया है। पंचायत शब्द को संविधान में तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जोड़ा गया तथा इसके अंतर्गत संविधान में एक नई अनुसूची ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, जिसमें पंचायत एवं इससे संबंधित उनतीस विषयों का उल्लेख किया गया है। पंचायतों से संबंधित प्रावधान भाग नौ में अंतः स्थापित किए गए। यह अभी तक निरसित था। पंचायतों से संबंधित कुछ प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 40 में पहले से थे। उन्हीं प्रावधानों को व्यवहारिक रूप प्रदान करने के लिए तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे पारित किया गया। इसके पूर्व भारत में सरकार के दो ही स्तर थे, केंद्र तथा राज्य, किंतु इस अधिनियम के लागू होने के पश्चात सरकार के तीन स्तर स्थापित हो गए, संघ, राज्य तथा स्थानीय स्वशासन। इस अधिनियम के उपबंध के अनुसार पंचायती राज पद्धति अपनाने के लिए राज्य सरकारें संवैधानिक रूप से बाध्य हैं, अर्थात पंचायत का गठन करना और नियमित अंतराल पर चुनाव कराना अब राज्य सरकारों की इच्छा पर निर्भर नहीं रह गया है। इस अधिनियम के उपबंधों को दो हिस्सों में बांटा जा सकता है। नंबर एक, अनिवार्य तथा नंबर दो, स्वैच्छिक। अधिनियम के अनिवार्य हिस्से को पंचायती राज व्यवस्था के गठन के लिए प्रत्येक राज्य के कानून में शामिल किया जाना आवश्यक है तथा स्वैच्छिक उपबंधों को राज्य अपनी सुविधानुसार शामिल कर सकते हैं, अर्थात वे इन्हें अपने राज्य की भौगोलिक, राजनीतिक एवं प्रशासनिक तथ्यों को ध्यान में रखकर अपनाने के लिए स्वतंत्र हैं। पंचायती राज का विकास। भारत में पंचायती राज के विकास में कुछ समितियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिनसे संबंधित संक्षिप्त विवरण इस प्रकार है। नंबर एक, बलवंत राय मेहता समिति। सन उन्नीस सौ सत्तावन में भारत सरकार ने सामुदायिक विकास कार्यक्रम तथा राष्ट्रीय विस्तार सेवा द्वारा किए गए कार्यों की जांच करने तथा उनके बेहतर ढंग से कार्य करने हेतु उपाय सुझाने के लिए इस समिति का गठन किया, जिसके अध्यक्ष बलवंत राय मेहता थे।
समिति ने नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन में अपनी रिपोर्ट सौंपी, जिसमें निम्न तथ्यों को लागू करने की सिफारिश की गई थी। सर्वप्रथम इसमें समिति ने लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का समर्थन करते हुए त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था स्थापित करने का सुझाव दिया, जो गाँव स्तर पर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद से मिलकर बनेंगी। इनमें ग्राम पंचायत का गठन प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित प्रतिनिधियों द्वारा तथा पंचायत समिति और जिला परिषद का गठन अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित प्रतिनिधियों द्वारा होना चाहिए तथा जिला परिषद का अध्यक्ष जिलाधिकारी होना चाहिए। इसके अतिरिक्त इस समिति ने इन निकायों में शक्ति एवं उत्तरदायित्व का वास्तविक रूप से स्थानांतरण करने तथा सभी योजना एवं विकास के कार्यों को इन निकायों को सौंपे जाने की सिफारिश की। इस समिति की अधिकांश बातों को राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा स्वीकार किया गया तथा इस दिशा में पहल करते हुए सर्वप्रथम राजस्थान राज्य के नागौर जिले में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को तथा इसके पश्चात इसी वर्ष आंध्र प्रदेश में पंचायती राज की स्थापना की गई। नंबर दो, अशोक मेहता समिति। दिसंबर 1977 में जनता पार्टी की सरकार ने अशोक मेहता की अध्यक्षता में पंचायती राज संस्थाओं पर एक समिति गठित की, जिसने 1978 में अपनी रिपोर्ट सौंपी। इसमें निम्न सिफारिशें की गई थीं। इस समिति ने अपनी सिफारिश में त्रिस्तरीय पंचायती राज के स्थान पर द्विस्तरीय पंचायती राज की स्थापना पर बल दिया, जो जिला परिषद तथा मंडल पंचायत से मिलकर बने। इस समिति ने पंचायती राज संस्थाओं के अपने आर्थिक स्रोतों के लिए कराधन की अनिवार्य शक्ति का समर्थन करने के साथ ही पंचायत चुनावों में सभी स्तर पर राजनीतिक पार्टियों की आधिकारिक भागीदारी की भी सिफारिश की। इसके अतिरिक्त इसने न्याय पंचायत एवं विकास पंचायत को एक दूसरे से अलग करते हुए न्याय पंचायत को एक योग्य न्यायाधीश के सभापतित्व में रखने तथा विकास के कार्य को जिला परिषद को स्थानांतरित करने की सिफारिश की। नंबर तीन, जी वी के राव समिति। ग्रामीण विकास एवं गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम की प्रशासनिक व्यवस्था के लिए योजना आयोग द्वारा सन 1985 में जी वी के राव की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया।
जिसमें समिति इनका निरीक्षण करने के पश्चात इस निष्कर्ष पर पहुँची कि विकास प्रक्रिया दफ्तरशाही से ग्रसित होने के कारण पंचायती राज से विच्छेदित हो गई है, अर्थात विकास प्रशासन का लोकतंत्रीकरण होने के स्थान पर उसके नौकरशाहीकरण होने के कारण पंचायती राज संस्थाएँ कमज़ोर हो गई हैं। अतः समिति ने पंचायती राज संस्था को मज़बूत और पुनर्जीवित करने हेतु जिला परिषद को लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण में महत्वपूर्ण स्थान प्रदान करने तथा एक जिला विकास आयुक्त के पद का सृजन करने के साथ ही जिला एवं स्थानीय स्तर पर पंचायती राज संस्थाओं को विकास कार्यों के नियोजन, क्रियान्वयन एवं निगरानी में महत्वपूर्ण भूमिका प्रदान करने की सिफारिश की। नंबर चार, एल एम सिंघवी समिति। सन 1986 में राजीव गांधी सरकार ने पंचायती राज संस्थाओं के पुनरुद्धार की दिशा में कदम उठाते हुए एल एम सिंघवी की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया, जिसने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक संरक्षण प्रदान करने पर बल दिया तथा इसके लिए भारत के संविधान में एक नया अध्याय जोड़ने की सिफारिश की। पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक संरक्षण प्रदान करने की एल एम सिंघवी समिति की सिफारिश को क्रियान्वित करने हेतु राजीव गांधी एवं वीपी सिंह दोनों प्रधानमंत्रियों की सरकारों ने प्रयास किया, किंतु वे सफल न हो सके। अंततः नरसिंहा राव की सरकार का इस दिशा में प्रयास सफल हुआ, जिसने पंचायती राज संस्था के संवैधानीकरण से संबंधित तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे को पारित कराकर इस संस्था को संवैधानिक संरक्षण प्रदान किया। यह अधिनियम 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे की प्रमुख विशेषताएँ। इस अधिनियम की प्रमुख विशेषताएँ इस प्रकार हैं। ग्राम सभा अनुच्छेद 243 का के अनुसार गाँव स्तर पर एक ग्राम सभा होगी, जो राज्य विधानमंडल द्वारा विधि बनाकर उपबंधित किए गए कार्यों का निष्पादन एवं शक्तियों का प्रयोग करेगी। यह सभा पंचायत क्षेत्र में पंजीकृत मतदाताओं की एक ग्राम स्तरीय सभा होगी। पंचायतों का गठन अनुच्छेद 243 खा के अंतर्गत प्रत्येक राज्यों में पंचायती राज की त्रिस्तरीय प्रणाली स्थापित की जाएगी, जो ग्राम स्तर, मध्यवर्ती स्तर और जिला स्तर पर पंचायत से मिलकर बनेगी। किंतु जिस राज्य की जनसंख्या 20 लाख से अधिक नहीं है, वहाँ मध्यवर्ती स्तर पर पंचायत का गठन करना आवश्यक नहीं है।
इन पंचायतों की संरचना के संबंध में विधि बनाने का अधिकार राज्य विधानमंडल को प्रदान किया गया है। अध्यक्ष एवं सदस्यों का चुनाव। गाँव माध्यमिक तथा जिला स्तर पर पंचायत के सभी सदस्य उस क्षेत्र के लोगों के द्वारा मतदान के माध्यम से प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किए जाएँगे तथा माध्यमिक एवं जिला स्तर पर पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव उन्हीं में से अप्रत्यक्ष रूप से किया जाएगा, जबकि गाँव स्तर पर पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव राज्य के विधानमंडल के द्वारा निर्धारित तरीके से उस गाँव के नामांकित मतदाताओं द्वारा प्रत्यक्षतः किया जाएगा। सीटों का आरक्षण। इस अधिनियम के अंतर्गत पंचायत के तीनों स्तरों पर अनुसूचित जाति एवं जनजाति को समुचित प्रतिनिधित्व प्रदान करने के लिए उनकी जनसंख्या के अनुपात में सीटों को आरक्षित करने का प्रावधान किया गया है। राज्य विधानमंडल पंचायतों के तीनों स्तरों पर अध्यक्ष पद के लिए भी स्थान आरक्षित करेगा। इस अधिनियम के अंतर्गत महिलाओं के लिए भी एक तिहाई स्थान आरक्षित करने का प्रावधान किया गया है, जिसमें अनुसूचित जाति एवं जनजाति की महिलाओं को दिया जाने वाला आरक्षण भी शामिल होगा। पंचायतों का कार्यकाल एवं सदस्यों की निर्भरता। इस अधिनियम के अंतर्गत पंचायतों का कार्यकाल पाँच वर्ष के लिए निर्धारित किया गया है, किंतु इसे समय से पूर्व भी विघटित किया जा सकता है। किसी पंचायत के गठन के लिए निर्वाचन इसके पाँच वर्ष की अवधि के पूर्व या विघटन की दशा में इसके विघटित होने की तिथि से छह माह के अंदर करा लिया जाना आवश्यक है। इसके अतिरिक्त कोई व्यक्ति किसी पंचायत के सदस्य के रूप में निर्वाचित होने के लिए अयोग्य माना जाएगा, यदि वह उस समय उस राज्य में प्रभावी विधि के अधीन राज्य विधानमंडल का सदस्य निर्वाचित होने के लिए अयोग्य हो या वह राज्य विधानमंडल द्वारा बनाई गई किसी विधि के अधीन अयोग्य घोषित किया गया हो, किंतु ऐसा कोई व्यक्ति जिसने 21 वर्ष की आयु प्राप्त कर लिया है, को इस आधार पर अयोग्य नहीं घोषित किया जा सकता कि वह 25 वर्ष से कम आयु का है। राज्य निर्वाचन आयोग। प्रक्रिया की देखरेख, निर्देशन तथा मतदाता सूची तैयार करने पंचायत के तीनों स्तरों पर निर्वाचन का दायित्व राज्य निर्वाचन आयोग में निहित होगा। यह आयोग राज्यपाल द्वारा नियुक्त राज्य चुनाव आयुक्तों से मिलकर बनेगा, जिनकी सेवा शर्तें और पदावधि भी राज्यपाल द्वारा ही निर्धारित की जाएगी तथा नियुक्ति के पश्चात इनकी सेवा शर्तों में कोई अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जाएगा।
इन आयुक्तों को उनके पद से राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए जाने की प्रक्रिया के तहत ही हटाया जा सकेगा। इसके अतिरिक्त पंचायतों के चुनाव से संबंधित सभी मामलों पर राज्य विधानमंडल को विधि बनाने की शक्ति प्राप्त है। पंचायतों की शक्तियाँ एवं कार्य। राज्य विधानमंडल पंचायतों को आवश्यकतानुसार ऐसी शक्तियाँ और अधिकार प्रदान कर सकता है जिससे कि वे स्वशासन संस्थाओं के रूप में कार्य करने में सक्षम हो सकें। इस तरह से वह निम्न बिंदुओं के संदर्भ में शक्तियाँ प्रदान कर सकता है। आर्थिक विकास एवं सामाजिक न्याय के लिए योजनाएँ तैयार करने एवं इन्हें क्रियान्वित करने तथा ग्यारहवीं अनुसूची में सूचीबद्ध उनतीस विषयों यथा कृषि, भूमि विकास और भूमि संरक्षण, लघु सिंचाई, पशुपालन, मत्स्य उद्योग, सामाजिक वनकी, ग्रामोद्योग, आवास, पेयजल, सड़कें, शिक्षा, बाजार, मेला, स्वास्थ्य और स्वच्छता इत्यादि के विषय में पंचायतों को शक्तियाँ प्राप्त हैं। पंचायतों की आय के स्रोत। पंचायतों को निम्न स्रोतों से आय प्राप्त होती है। राज्य अधिनियम द्वारा कर अधिरोपित करने तथा राज्य सरकार द्वारा संग्रहित कर, पथ कर, फ़ीस इत्यादि जो पंचायतों को सौंपे जाएँ। राज्य की समेकित निधि से पंचायतों को दिया जाने वाला सहायता, अनुदान तथा केंद्र या राज्य सरकार द्वारा विकास कार्यक्रमों के लिए आवंटित निधि इत्यादि पंचायतों की आय के स्रोत हैं। वित्त आयोग। राज्य का राज्यपाल प्रत्येक पाँच वर्ष के पश्चात पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा करने के लिए एक वित्त आयोग का गठन करेगा, जो राज्यपाल को निम्न विषयों के संदर्भ में सिफारिशें देगा। राज्य सरकार द्वारा लगाए गए कर, शुल्क, पथकर इत्यादि का राज्य एवं पंचायतों के बीच बंटवारा करने, पंचायतों को सौंपे गए कर, चुंगी, पथकर इत्यादि का निर्धारण करने, पंचायतों के विकास के लिए राज्य की समेकित निधि से सहायता या अनुदान दिए जाने तथा पंचायतों की वित्तीय स्थिति को मज़बूत बनाने के लिए आवश्यक कदम उठाने इत्यादि के संदर्भ में। आयोग इन विषयों का पुनर्विलोकन करके अपनी रिपोर्ट राज्यपाल को देगा तथा राज्यपाल आयोग के प्रतिवेदन और उस पर की गई कार्रवाई की रिपोर्ट राज्य विधानमंडल के समक्ष प्रस्तुत कराएगा। इसके अतिरिक्त आयोग की बनावट, इसके सदस्यों की आवश्यक अर्हता तथा उनके निर्वाचन के तरीके आदि का निर्धारण राज्य विधानमंडल द्वारा किया जाएगा।
भारतीय संघ के अंतर्गत निम्न राज्यों में तिहत्तरवें संशोधन के अंतर्गत प्रवृत्त पंचायती राज की व्यवस्था लागू नहीं होगी। जम्मू एवं कश्मीर, नागालैंड, मेघालय, मिजोरम और कुछ अन्य विशेष क्षेत्रों में। इसके अतिरिक्त मणिपुर के वे क्षेत्र जहां जिला परिषदें अस्तित्व में हैं तथा पश्चिम बंगाल का दार्जिलिंग जिला जहां पर दार्जिलिंग गोरखा परिषद अस्तित्व में है, में भी पंचायती राज की व्यवस्था लागू नहीं होगी। यहां इस अधिनियम के बारे में एक और महत्वपूर्ण तथ्य का उल्लेख आवश्यक है कि पंचायतों के निर्वाचन से संबंधित मामलों में न्यायालय का हस्तक्षेप वर्जित है, अर्थात पंचायत के निर्वाचन क्षेत्र और इन निर्वाचन क्षेत्रों में सीटों के आवंटन से संबंधित मुद्दों को न्यायालय के समक्ष पेश नहीं किया जा सकता।